Okay okay. तो अब, अब देखो भाई प्रोडक्ट बनाना है।
Yes sir.
अब प्रोडक्ट बनाने की ट्रिक समझ लो। यहाँ पर, यहाँ पर प्रोडक्ट बनाने की ट्रिक ये है कि यहाँ पर आप नंबर वन टू थ्री फोर जो मैंने सब्स्टिट्यूएंट लगाए हैं एल्कीन में, उन पे ध्यान दो, वो बेचारे चेंज ही नहीं हो रहे, वो ऐसे के ऐसे हैं। इसका मतलब अब आप कोई भी एल्डिहाइड कोई भी कीटोन डिजाइन कर सकते हो, है ना। आपको जैसा Aldehyde Ketones चाहिए वैसा आप एल्कीन ले सकते हो, ठीक है। अब जैसे, जैसे मैं बहुत सिंपल सी बात बताऊं, आपको मान लेते हैं बनाना है फॉर्मेल्डिहाइड। क्या बनाना है? हम्म, फॉर्मेल्डिहाइड। फॉर्मेल्डिहाइड होता है ये, इसको लिखते हैं ऐसे, हो गया ना, ये फॉर्मेल्डिहाइड हो गया। अब फॉर्मेल्डिहाइड के दो मॉलिक्यूल बनेंगे। अब यहाँ आप देखो अच्छी तरह से, प्रोडक्ट के दो मॉलिक्यूल बन रहे हैं, एल्डिहाइड और कीटोन के दो मॉलिक्यूल बन रहे हैं, वन और टू जहां मैंने लिखा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप देखो ये फॉर्मेल्डिहाइड है, तो फॉर्मेल्डिहाइड के दो मॉलिक्यूल ऐसे ही तो होंगे, ये लो ये लो। तो अब आपको एल्कीन कौन सी चाहिए इसके लिए? एल्कीन बहुत सिंपल सी है, आप इन दोनों, ये जो ऑक्सीजन ओजोन के आए हैं ना, इन दोनों को आप निकाल दो और बाकी को जोड़ के रख दो। ये लो, ये लो भाई, ये एल्कीन चाहिए। इस एल्कीन से यदि आप ओजोनलाइसिस कराओगे आप, तो आपको क्या मिलेगा, क्या मिलेगा? फॉर्मेल्डिहाइड के दो मॉलिक्यूल। कैसे? इसको यहां से तोड़ोगे, यहां डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, यहां डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, हो गया दो मॉलिक्यूल फॉर्मेल्डिहाइड के। बात समझ में आ गई आपको ट्रिक या नहीं आई? बताओ जरा। हम्म,
Yes sir.
कोई ऐसा थोड़ी है जिसको नहीं आई हो? ओके, तो अब देखते हैं। अब मैं आपको सीधा एक वो देता हूं, क्या आ, क्या बोलते हैं, सीधा ही मैं आपको एक वो देता हूं एल्कीन, आप मुझे सीधा प्रोडक्ट बताएंगे उसका, ठीक है। सीधा आप मुझे प्रोडक्ट बताएंगे। मैंने आपको दिया एल्कीन, इसके प्रोडक्ट बताओ भाई ओजोनोलाइसिस के, और मैंने स्टेप यहीं पर लिख दी दोनों के दोनों। देखो पहली स्टेप में हमने किससे रिएक्शन कराई, O3 से। दूसरी स्टेप में हमने किससे रिएक्शन कराई, ZnO और H2O से, रिडक्टिव क्लीवेज। अब मुझे प्रोडक्ट बता दो फटाफट, आपको प्रोडक्ट बनाना तो आ ही गया। देखो एक तो यहां से तोड़ देंगे और कार्बन हाइड्रोजन, ये दोनों हाइड्रोजन ऐसे के ऐसे, ये बन गया डबल बॉन्ड, प्लस में ये कार्बन डबल बॉन्ड, ये हाइड्रोजन ऐसे के ऐसे, सी एच थ्री ऐसे के ऐसे। इसमें कोई दिक्कत है किसी को? बताओ जरा।
No sir.
No, very good very good.
No sir.
तो इसका मतलब इसमें एक तो बन गया देखो फॉर्मल, फॉर्मल्डिहाइड मिथेनल, और एक बन गया हमारा इथेनल एसिटल्डिहाइड। कोई दिक्कत नहीं है ना, ठीक है। अब ये, ये, ये एल्कीन लोगे तब क्या होगा, तब क्या होगा, मान लेते हैं किसी ने ये एल्कीन ले ली, ये लो, ये एल्कीन ले लो भाई, मतलब चारों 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 जगह क्या लगा हुआ है, मिथाइल ग्रुप। तो क्या बनेगा बताओ जरा, बोलो।
दो एसीटोन।
दो मॉलिक्यूल एसीटोन के बन जाएँगे, ठीक है, दो मॉलिक्यूल एसीटोन के बन जाएँगे। ये एक रिएक्शन क्लास इलेवन में एल्कीन की केमिकल रिएक्शन है, यदि किसी को याद आ रही हो तो, ठीक है, है ना। तो इसीलिए ये वहाँ है बेसिकली, हम तो इसको ए, हमारी एनसीईआरटी में तो दी हुई नहीं है, यदि आपके पास एनसीईआरटी है तो देख लो, उसमें कह दिया कि क्लास इलेवन में जाके पढ़ लो बोल करके, आप पढ़ चुके हो, फिर पढ़ना है तो वहीं जाके पढ़ लो। ओके, तो ये हो गया, ये हमारी ओजोनोलाइसिस रिएक्शन हो गई और हमने एल्डिहाइड और कीटोन दोनों बना लिया। और आपने देख लिया हम कौन से मेथड डिस्कस कर रहे हैं, ऐसे मेथड जिनसे एल्डिहाइड और कीटोन, कीटोन दोनों बन सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा पहला मेथड हो गया, ओजोनोलाइसिस कराया हमने किसका, एल्कीन का, ठीक है। अब हम हाइड्रोकार्बन में ही, हाइड्रोकार्बन में ही हमारा दूसरा मेथड चलेगा, हाइड्रोकार्बन में ही हमारा दूसरा मेथड चलेगा, फ्रॉम, लिखते जाओ आप लोग, एल्काइन, ये भी तो हाइड्रोकार्बन है, फ्रॉम एल्काइन, और इनका एल्काइन का कराएँगे क्या, बाई हाइड्रेशन। ये लो भाई, इनका हाइड्रेशन कराएँगे तो एल्कीन का हाइड्रेशन कराने से तो एल्कोहल बन रहे हैं, ठीक है, और एल्काइन का हाइड्रेशन कराने से कार्बोनिल कंपाउंड्स बनते हैं, ओके, एल्डिहाइड और कीटोन बनते हैं। कैसे बनते हैं ये आप देखिए, मैं बताता हूं। हम सबसे पहले लेते हैं एक एल्कीन, ये हमने एक एल्कीन ली, कोई दिक्कत नहीं है, ओके यस। कौन सी एल्कीन है नाम बताना जरा, कौन सी एल्कीन है नाम बताओ, एल्कीन नहीं एल्काइन, कौन सी एल्काइन है बताओ।
प्रोपाइन।
प्रोपान।
हम्म, प्रोपाइन, तीन कार्बन का एल्काइन एल्कीन है ना, प्रोपाइन। अब देखो भाई ये रिएक्शन बड़ी सिंपल है, है ना, जितनी दिखती है उससे ज्यादा सिंपल है। इसका हम लोग हाइड्रेशन कराएँगे तो हाइड्रेशन तो HOH वाटर से रिएक्शन होगी। अब यहाँ पर जो रिएजेंट है किन की प्रेजेंस में कराते हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग है, आप इनको नोट करके रखिएगा। इनका पेयर है एक, ये सीधा इस रिएक्शन को इंडिकेट करते हैं, डाइल्यूट H2SO4 और HgSO4, HgSO4 mercuric sulphate, okay, dilute H2SO4 और HgSO4 का यहाँ पर कॉम्बिनेशन है मर्क्यूरिक सल्फेट का, ये पेयर में ये रिएक्शन होती है और ये हाइड्रेशन होता है as per Markovnikov rule, as per Markovnikov's rule. और मार्कोवनिकोव ने क्या कहा है भाई बताना जरा, बोलो। हाइड्रोजन का,
हाइड्रोजन वहाँ जाएगा जहाँ हाइड्रोजन
हाइड्रोजन पहले से ज्यादा है, हाइड्रोजन को भेज दो यहाँ पे और OH को भेज दो यहाँ पे, है ना, और जो ट्रिपल बॉन्ड है वो टूट के क्या हो जाएगा बताओ जरा। हम्म,
Double bond.
Double bond.
Double bond. ये देखो, ये डबल बॉन्ड, ये कार्बन, ये हाइड्रोजन। देखो ये, ये तो स्केलेटन ऐसे कैसे है, ठीक है। अब इस पे तो गया है OH और इस पे गया है H, यही तो कहानी है, ठीक है, ये बन गया, ओके। अब ये जो बना है ना, ये क्या बन रहा है भाई, ऐसा आपने कहीं देखा है क्या, बताओ जरा। इसमें डबल बॉन्ड और, अ, OH एक साथ आ गए, एक से एक ही कार्बन से अटैच हैं, डबल बॉन्ड और OH। ये बड़ी स्ट्र-, स्पेशल स्ट्रक्चर, इसका नाम आपको याद आना चाहिए। क्या बोलते हैं ऐसी को, ऐसी स्ट्रक्चर को जिसमें एक ही कार्बन पे डबल बॉन्ड और OH जुड़े होते हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग स्ट्रक्चर है ये, आपने देखी हुई है और बेचारी अनस्टेबल है, दिस इज अनस्टेबल। बताओ जरा, देखो इनको क्या बोलते हैं, मैं बताऊं। डबल बॉन्ड होने की वजह से इनको ईन बोलते हैं और अल्कोहल होने की वजह से इनको ऑल बोलते हैं। तो ये क्या है, इनोल। ये इनोल्स हैं और ये अनस्टेबल होते हैं, अनस्टेबल होते हैं। हमेशा ध्यान रखना, जब एक कार्बन, एक कार्बन पे दो OH, वो भी अनस्टेबल होगा, हमेशा याद रखना। एक कार्बन पे दो OH हो, that will be also unstable structure. और दूसरा, एक कार्बन पे डबल बॉन्ड और उसी पे OH, वो भी इनोल वाली स्ट्रक्चर, वो देखना पड़ेगा कि वहां अनस्टेबल, आ, होगा या नहीं होगा, क्योंकि टोटोमेरिक, यहाँ पर टोटोमेरिज्म आएगी, है ना। ये जो इनोल है ये टोटोमेरिज्म शो करेगा और टोटोमेरिज्म शो करके रीअरेंज हो जाएगा अपनी कीटो फॉर्म में। किसमें रीअरेंज हो जाएगा, अपनी कीटो फॉर्म में रीअरेंज हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपने क्लास 11 में यदि पढ़ा हो टोटोमेरिज्म, तो आ, ये हो जाएगा रीअरेंज, ठीक है। और इसको क्या बोलते हैं, टोटोमेरिज्म, टोटोमेरिज्म, ठीक है। और देखो भाई टोटोमेरिज्म में होता क्या है, अब आपको नहीं भी ध्यान है तो मेरी बात ध्यान, ध्यान से सुनो, मैं जो कह रहा हूं वो है ना। ये जो हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन, इस हाइड्रोजन का ट्रांसफर होता है कहां पर, वन पॉलीवेलेंट एटम से दूसरे पॉलीवेलेंट एटम तक। तो पॉलीवेलेंट एटम यहाँ पर कौन है, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन से ये कहाँ चला जाएगा, इस कार्बन पे आ जाएगा। ये इस कार्बन पे जिसको मैं डार्क कर रहा हूं, इस पे ये हाइड्रोजन आ जाएगा और ये डबल बॉन्ड वहां मूव हो जाएगा। देखो कैसे होगा, देखो ध्यान से मेरा कर्सर देखो, ये डबल बॉन्ड गया यहाँ पे, जैसे ही ये डबल बॉन्ड का बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हुआ वैसे ही ये हाइड्रोजन आ गया यहाँ पे, राइट, इस कार्बन पे। और स्ट्रक्चर देखो अब मैं कैसे बनाता हूँ, सी एच थ्री को मैंने कुछ नहीं किया, वो एज इट इज है, सिंगल बॉन्ड। इस कार्बन के ऊपर अब ये ऑक्सीजन डबल बॉन्ड के साथ अटैच हो गया, ये डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो गया, और यहाँ सी एच टू है, ध्यान से देखो वो सी एच थ्री हो गया। समझ में आया?
Yes.
Yes sir.
आया ना?
Yes sir.
आया तो ये कंपाउंड क्या बन गया, ये कीटोन बन गया, ठीक है, ये कीटोन बन गया।
Yes sir.
अब आप कहोगे कि सर इसे एल्डिहाइड कैसे बनेगा, तो एल्डिहाइड की ट्राई भी करते हैं। अब आप स्ट्रक्चर देख के बताओ एल्डिहाइड कैसे बन सकता है।
हम्म, स्ट्रक्चर ये प्रोपाइन कौन सा एल्काइन लें अपन? देखो ऑर्गेनिक में यही तो होता है, आप, आपने यदि एक बार रिएक्शन को, स्ट्रेटेजी को समझ लिया, अब आप, अ, रिएक्टेंट में चेंज करके डिजायर्ड प्रोडक्ट आप ले सकते हो। तो रिएक्टेंट अब आपको कैसा होना चाहिए बताओ जरा, कैसा रिएक्टेंट लें? हम्म, देखो यदि ये यहाँ देखो ध्यान से देखो, जहाँ मैं राउंड कर रहा हूँ उस सी एच थ्री की जगह यदि हम लोग हाइड्रोजन लगा दें तो यहाँ हाइड्रोजन होगा कि नहीं होगा बताओ जरा, जहाँ मैं अभी गोला कर रहा हूँ।
Yes sir.
Yes.
तो वो एल्डिहाइड होगा कि नहीं होगा? होगा तो सही, होगा तो सही, ठीक है। तो अब देखो मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, है ना, मैंने क्या किया, ये जो सी एच थ्री था वहाँ मैंने लिया हाइड्रोजन, ठीक है, ये लो भाई, इसका मतलब ये मैंने ले लिया सिंपलेस्ट एल्काइन जो है इथाइन, वो ले लिया मैंने, ठीक है, इथाइन ले लिया। अब इसकी रिएक्शन होगी एच ओ एच से, वो मैं सारा एक साथ ही यहाँ पर लिख देता हूँ। ये हो गई एच ओ एच से रिएक्शन, कौन-कौन हमारे साथ हैं, डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर हमारे साथ है इस रिएक्शन में, और एक H G S O four mercuric sulphate भी हमारे साथ है, ठीक है, ये दोनों हमारे साथ हैं। और अब ये कार्बन, अब ये लो भाई मार्कोनिकोव रूल की जरूरत ही नहीं है यहाँ पर, क्योंकि ये तो सिमेट्रिक एल्काइन आ गया है ना, इसको कहीं भी भेज दो, है ना, तो इसको यहाँ भेज देते हैं और उसको वहाँ भेज देते हैं, ठीक है, भेज दिए। क्या स्ट्रक्चर बनी देख लो, मैं कैसे बना रहा हूँ। ये हाइड्रोजन है एज इट इज, ये ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड में कन्वर्ट हो गया, ये कार्बन, ये हाइड्रोजन, यहाँ हमने हाइड्रोजन जोड़ा है और यहाँ हमने OH जोड़ा है, राइट, हो गया। अब इसमें क्या होगा, ये बेचारा इनोल है, इसका रीअरेंजमेंट होगा, रीअरेंजमेंट, ठीक है, और रीअरेंजमेंट होकर के ध्यान से देखो कैसे बना रहा हूँ मैं प्रोडक्ट, वापस समझा रहा हूँ। ये जो डबल बॉन्ड का बॉन्ड है वो शिफ्ट हो गया कार्बन ऑक्सीजन के बीच में, हाइड्रोजन आ गया उस कार्बन के ऊपर, है ना। और अब ये कैसे, आप जैसे है वैसे ही लिख दोगे, ये हाइड्रोजन, ठीक है, ये कार्बन, ये डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, और ये हो गया अब सी एच थ्री, और ये बन गया आपका एसिटल्डिहाइड। बना कि नहीं बना एसिटल्डिहाइड? ओके, तो ये एल्डिहाइड भी बन गया। अब आप मेरे को ये बताओ, फॉर्मेल्डिहाइड इससे बना सकते हैं क्या हम? बताओ, इस मेथड से फॉर्मेल्डिहाइड बना सकते हैं क्या, बताओ?
No sir.
No sir.
No sir.
No sir.
ये नहीं, क्योंकि सिंपलेस्ट एल्कीन हमने लेकर के देख ली एथाइन, इससे वन कार्बन की एल्काइन तो होती नहीं है, ये बेचारा रह गया वन कार्बन एल्डिहाइड, ये तो वन कार्बन एल्डिहाइड है ना, तो इसके लिए वन कार्बन एल्काइन चाहिए, वन कार्बन एल्काइन होती नहीं है, इसलिए formaldehyde can not be, can not be prepared by this method, can not be prepared by this मेथड हो गया। तो ये लो भाई, ये हमने कराया हाइड्रेशन, किसका? एल्काइन का। एल्काइन का हाइड्रेशन कराया और हमने आ, वो बना लिया जो हमें चाहिए था, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने एल्काइन का हाइड्रेशन कराया और हमने ये बनाया। अब अगला लेते हैं सेकंड, सेकंड हम बनाएंगे इसको फ्रॉम अल्कोहल से। किससे? अल्कोहल से। अब अल्कोहल से तो आप बना चुके हो, बना चुके हो कि नहीं बना चुके हो बताना जरा। एक तो आएगा अल्कोहल से बाय ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करा करके आप बना चुके हो ना एल्डिहाइड और कीटोन, बताओ जरा। पीसीसी भी आपने यूज लिया है, सीआरओ3 भी आपने यूज लिया है, राइट? हम्म, पीसीसी भी लिया है, KMnO4, K2Cr2O7 सब यूज लिया है ना आपने। तो अल्कोहल्स का ऑक्सीडेशन वाला जो मेथड है वो हम सारा डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। ये सेम टॉपिक है, सेम रिएक्शन है, सेम प्रोडक्ट है, ठीक है। बस आपको ध्यान क्या रखना है, प्राइमरी अल्कोहल में बच के रहना है। प्राइमरी अल्कोहल में यदि आप लोग स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लोगे तो क्या हो जाएगा बताना जरा, बोलो। प्राइमरी, हाँ सीधा last, last target, last target क्या है अल्कोहल का, ये ऑक्सीडेशन की हायरार्की याद रख लो। देखो अल्कोहल का ऑक्सीडेशन कराते हैं तो एल्डिहाइड बनता है और एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन होकर के अपने आप ही क्या बन जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है। अब ये, ये रिएक्शन यदि हमने अल्कोहल से स्टार्ट करी और हमने ले लिया स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट KMnO4, K2Cr2, है ना, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हमने ले लिया, तो ये रिएक्शन सीधी कहां जाके रुकेगी, कार्बोक्सिलिक एसिड पे जाके रुकेगी, क्योंकि ये तो स्ट्रॉन्ग है ना, ये रास्ते में ये बनेगा, इसको भी कर देंगे तुरंत। बात समझ में आई है ना। तो अब हमें तो यही रोकनी है ना, हमारा चैप्टर क्या कह रहा है, हमारा चैप्टर कह रहा है Aldehyde Ketones बनाओ, तो वो कैसे बनाएंगे हम, हम ऑक्सीडाइजिंग, ये जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है वो चेंज करेंगे, थोड़ा सा ऐसा लेंगे जो स्पेसिफिक हो, जो एल्डिहाइड तक की रिएक्शन को लेके जाए। तो इसके लिए हमारे पास है क्या क्या है, पीसीसी जानते हो ना, नाम तो सुना है, हम्म, पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, ठीक है, है ना, एक सीआरओ3 क्रोमिक ऑक्साइड भी बोलते हैं, क्रोमिक एसिड भी बोल देते हैं और क्रोमिक एनहाइड्राइड भी बोल देते हैं, ठीक है। और, और क्या क्या ध्यान में है आपके बताओ, पीडीसी भी है क्या वहां पर, पिरिडीनियम डाइक्लोरोक्रोमेट। एक वहां पर आपको कोलिन्स रिएजेंट भी मिला होगा, ध्यान में है, यदि आपने रिवाइज किया है तो। हाँ, और एक आपको मिलेगा Jones, Jones ये बड़ा खतरनाक है, जोन्स रिएजेंट ये भी बड़ा खतरनाक है।
Jones reagent.
जोन्स रिएजेंट क्या होता है मैं वापस बता देता हूं आप लोगों को, है ना। और आ, इसका आप जोन्स रिएजेंट भी देख लो। इन सब का काम क्या है, दे आर स्पेसिफिक, वो स्पेशल डॉक्टर हैं अल्कोहल को आ, किसमें कन्वर्ट करने के लिए, एल्डिहाइड में कन्वर्ट करने के लिए। और जोन्स रिएजेंट तो काफी फेमस है, और जोन्स रिएजेंट है सी आर ओ थ्री, है ना, in H two S O four and acetone. ये लो भाई, ये हमारा जोन्स रिएजेंट है, C R O three in H two S O four and acetone, that is Jones reagent, है ना। कोलिंस रिएजेंट, पीसीसी, ये सब आपको वहां लिखाए हुए हैं, ठीक है। तो आप इनसे ऑक्सीडाइज करा करके वो बनाओ। प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी तो ऑक्सीडाइज होता नहीं है, आपने देखा है, वो तो बेचारा वो बनाता है, कार्बोक्सिलिक एसिड का मिक्सचर हमें मिल जाएगा, है ना, ठीक है। तो ये हमने अल्कोहल से बनाया है। अब अल्कोहल से एक मेथड और है भाई, बताओ जरा वो कौन सा मेथड है? अल्कोहल से एक मेथड और है, एक तो ऑक्सीडेशन करा सकते हैं, और क्या करा सकते हैं?
कॉपर के।
By dehydrogenation. Dehydrogenation, dehydrogenation क्या कहता है? डिहाइड्रोजिनेशन ये कहता है कि आप copper, heated copper, heated copper पर यदि उसको फ्लो कराते हो, किसको? अल्कोहल को, अल्कोहल को हीटेड, हीटेड कॉपर, अच्छा हीटेड लिखने की जरूरत नहीं है, हम टेम्परेचर यहाँ पर लिख देते हैं Cu और इसका टेम्परेचर है स्पेसिफिक 573। तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? Aldehyde Ketones और एक और बन सकता है ना एल्कीन। एल्डिहाइड किससे बनेगा बताना जरा? प्राइमरी अल्कोहल से। कीटोन किससे बनेगा? सेकेंडरी अल्कोहल से। और एल्कीन किससे बनेगा? टर्सरी अल्कोहल से, ठीक है। ये बनेंगे। ये रिएक्शन हम कर चुके हैं, कर चुके हैं कि नहीं कर चुके हैं बताओ जरा। हम्म, बोलो भाई, कुछ तो बोलो। हम्म, मुस्कान, मुस्कान ये रिएक्शन तुमने रिवाइज करी है अल्कोहल में? मुस्कान, मुस्कान बताओ।
Yes, sir.